कि बतायते हैं वह आपको याद होगा हना तो देखिए सबसे पहले बात है तो हम लोग आज पहले कुछ पूशन पुश लेते हैं हना कि कौन बताएंगे सबसे पहले सबसे पहले यह बताएं आप हेज डिफ्रेंस और पाथ डिफ्रेंस में क्या रिलेशन है कि आए पाइ डूपा इंटू एक लेम्टा लेम्ट सही है तूर लिए राजे सींसे जो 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 प्रेंट है वह बताएंगे राड़े सिंसे जो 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 आइंट है वह बताएंगे वाजै इंद इंकेंस पिए फर्मॉला बोलिया कि अधिए पाई इक्वल टो एक्स बाई लेम्ड़ क्या बोला रावर क्या होता है क्वेशन रूट अंडर आई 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 वन प्लस रूटन राइटू आप अच्छा से याद ने किया है अगला दिन सब्याद होना चाहिए आपका काम नहीं चलता है माइक आपके देखिए अभी आगे थोड़ा देख लेते हैं उसके बाद फिर बात करें आगे हैं तो बात को हम लोग पढ़ने हैं इंटर फ्रेंस और वेवाज पहना है क्या कि इंटर्फ यहां लेक्स लगेगा लेकिन इंटर्फ वहां इहीं हादा है इंटर्फ यृओंति आपको दश्ते आ तो यह एक फ्षेनोमेना है जो बेव नेचर आफ बेव को एक्सप्लेन करता है अना इस फेनोमेना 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 विच एक्स्प्लेंड इस बेव नेचर बेव जहां भी होगा वहर हाल में के केस में ही होगा बात तक हैं इस फेनोमेना है जो बेव के केस में सिर्फ हो सकता है और किसी दूसरे कंडिशन में नहीं आ सकता है यह यह जो है शूपर पोजिशन आफ तूबेव है इसदा कि तूपर पोजिशन आप तूबेव क्या तूबेव एस्पेवर पूसानाफ तूबेव आप कि एन वीच विछ इन वीच रिजालटिंग बेव resulting wave have amplitude amplitude less equal or greater greater than cha superimposed wave superimposed wave देखे हम क्या लिखे हैं जहां से समझे जाची तरह से समझने की कोशिश कीजिएगा हम क्या काना चाह रहे हैं यानि कि दो बेब को जब superimposed करेंगे न तो amplitude जो होगा आपका लेस्ट हो सकता है इक्वल भी हो सकता है और greater हो सकता है क्यों तो यहां कि यह जो फर्मूला आप पढ़ेते वह अंडर उठ्या होग था एवन का स्क्वाइर एटू का स्क्वाइर ट्वाइस एवन एटू कॉस पाई था तो याद कर लिए यहां से जहां से तो आपको इस तरह से समझ सकते हैं क्या करना चाह रहे हैं तो यहां पर हम एक बात बताना चाह रहे हैं कि यह हो सकता है और एक और 11 के बीच में कोई भी भाइल हो सकता है उसी तरह से हां एक फिनोमेना है जो होता है और यह सुपर पोजिशन का मतलब होता है ठीक है अब यह दो तरह का होता है इंटर्फेंस जो है कितने तरह का होता है दो तरह का होता है तीक है उसको देखते हैं कि यहां नाम बदल करके कर दिया गया है तो इंटर फेंस जो है कि इंटर फेंस जो है दो तरफ का होता है एक इंटर फेंस का नाम ट दिया गया तॉंस्टाक्टिव क्या कंस्ट्रक्टिव दूसरे का नाव लग दिस्ट्रक्टिव दिस्ट्रक्टिव इंटर्फरेंस इस तरह से बात समझे लिए लिए दिस्ट्रक्टिव में सिधा सा आप समझे लिए लाइट है तो ब्राइट और डार के हां देखिए सब भेक्टर है इसे लिए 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 वह जोड़ी होता है दिना वेक्टर के काम नहीं चले गाई आप याद कीजिए भेक्टर में आर मैक्स निकालते तो लाइट के केस में मैक्सम इंटेंसिटी होगा मैक्सम मैक्सम को यहां कहते है यानि दो लाइट स्वेंपोज होने के बाद आपको डिस्ट्रक्टिव आपको लागू कर दें तो हो जाता आपका डार्क तो लाइट और डार्क यहां होगा चंस्ट्रक्टिव मतलब भाएट होगा कि आप कहां से बीच आपको समय तो हम दिये नहीं है कि मैं को पीजे अपना जो संध्यारों को समझे और जो बाती है वह हम आपने खुद बता जेंगे से लिए समको पता है कि क्या करना नहीं करना है देखिए कंस्ट्रक्टिव इंटर इंटर में क्या है यह यानि यह इसका मतलब आप मैक्सम की बात करेंगे न तो मैक्सम की बात करेंगे इसको इसमें पहला पंट प्रेंगे आप लिख सकते हैं रिजल्टिंग इंटेंसिटी इसमेंगा यहां पर इंटेंसी इंटेंसीटी तो एक तर्म होता लिखा जाता है यहां पर जो कि आगे एक्स्प्रिमेंट में फिर से करें गेए सब कर्म को और यहां इंटनसिटी जो होगा क्या होगा मिनमम होगा कि इंटेंसीटी इंटेंसीटी मिनिमम इसको करते हैं क्या करते हैं अब आगे जो है ना कंस्ट्रक्टिव वर्ड हम कभी नहीं बोलेंगे यह बोलने में लंबा लगता है तो डार्क की बात करेंगे डार्क मतलब कंस्ट्रक्टिव एक बात आप समझे इंटेंसीटी को मैक्सम करना है तो आई इंटेंसीटी का फर्मुला पर सुके थे तो आप लिख सकते हैं कि कॉस्ट खाई का जो भैलू होगा वह बन के भ्हाइन से यानि कंस्ट्रक्टिव इंटर Finnish देश्टतिव इंटर पर्बात कि देख लिए देख वाद को समझेए तो यहां पर बहुत हैं पर n Pi होगा क्या होगा n Pi होगा और n का नंबर 0 1 2 3 11 तो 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 यह हो गिया यह थेज़ दिफ्रेंस काgue फर्मूला हो गिया स्वारी एंटुपाई होगा यहां पर एंटुपाई ठीख है क्या होगा आपका एंटुपाई होगा है एंटुपाई होगा और यह कंस्ट्रक्टिव इंटर्फेंस के लिए आपका होना चाहिए अपका हर हाल में एंटुपाई होना चाहिए इस बात तो चीतर से बाद कि आपका यही तो पाथ करेंट डिफ्रेंस में ही पर्मूल होता है तो पाथ डिफ्रेंट सा देखे एक्स बाई का बात को समयने की कोशिश की जम क्या कहना चाह रहे हैं अब अगर हम इस हाई का भेलू हाँ पूट कर देते हैं तो एक्स ब्राबर आजाएगा एन लेम्डा और एन बराबर होगा वही जीरो वन तू यह सब सारा कर्म देख द्हान से पाथ डिफ्रेंस हो गया पाथ डिफ्रेंस हो गया देख लिए ध्यान से इस बात को समझे लिए अच्छी तरह से हम क्या कहना चाह रहे हैं उसी तरह से यहां पर जब आप लिखेंगे फाई बराबर तब क्या होगा फाई बराबर आप लिखेंगे तू एन पलस वन और पाई बाई तू लिखेंगे और यह जो भेलू हो गया आपका क्या एन पराबर जीरो वन तू यह सब पूट करेंगे तो देखें कि है ऐसा होगा पाई हो जाएगा पना जीरो गंटू पूट करेंगे तो यहां से जब इस तरह से पूट करेंगे दिटीं-फ्लस-1 इंटो-पाई तही हो गया आपका दिख़ी द्रहान से तब यह जिलो प्रकरणुल फ़े खाए गया यानि कि यह उद्रेंस जब बात करें जया आप दिफेरेंस इस ब्रावर की लिखेंगे अब्लिए इन्तु लेंड़ सहल रिभाइद और mega को जाएगा हो जाएगा पाइडा य तो हो जाएगा यह हो गया क्या पाथ डिफ्रेंस का फर्मूला हो गया इस बात को समझे लिए पाथ डिफ्रेंस के लिए होता दिक डेनल से के लेंटवाइव जोणा चाहिए लेंडा प्रेंशल चाहिए जाहिए रही बाइध जोट जो नहीं कि या कि सर्वान रखेंगे जिरो रखेंगे तो बुड़ा जीरो नहों जाएगा जिलो बाइट्टू हो जाएगा इनके जगा पर यहां पर क्या हो जाएगा अगर आप तू पूट करेंगे तो फाइब लेमडा वाइटू हो जाएगा अगर आप माइनस में लिखते हैं तब यहां से सुरूआत होता है और अगर आप लिखेंगे तो यहां को भैलू से शुरूआत होता है है जिसको थे इसको परप्र्मुला भी आते हैं कि हम पूछेंगे एक चाहिए समय भी पाथ डिफ्रेंस क्या होना चाहिए का तो स्ट्रुक्टिव इंडर्फेंस का तो टिफ्रेंस क्या होना। थिस्टरक्टिव इंटर्फरेंस में होना चाहिए और 0 सो शुरुआ करेंगे नमडी पाथ दिफ्रेंस क्या होना चाहिए और यानि कि अहां पर तर्फरेंस के लिए पाथ डिफ्रेंस जिए नियो वसक ऊंद को न कि 2 बात समय त। म मैं प्रक्राइब के अजिए इसन से कि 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 अरे प्रशमी नहीं है तो बात को आप शम्मझ सकते हैं चृत्रा से हम क्या कहना चाहरे हैं कि अब आगे बढ़ते हैं यह था इंटर फ्रेंस कॉंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटर्फ्रेंस था आप लोग समझ भी चुके होंगे फर्मुला भी लर्न कर लेना अभी का अभी तुरन क्योंकि तुरन अभी इसका इस फिल्मेंट में यूज होगा तिक ट्रक्टिव इंटर्फ्रेंस और डिस्टर्टिव इंटर्फ्रेंस में क्या डिफ्रेंस है क्या फर्मुला है इन सभी चीज़ों का कि अब कि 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 देखेंए अब आगे कि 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 इन कोहरेंट सोर्स अपलाइट कि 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 कोहरेंट सोर्स आफ प्लाइट आपको देखना है यही ना तो देखेंए कोहरेंट और कोहरेंट सोर्स आफ लाइट क्या होता है उसको समझने की कोशिज करते हैं कि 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 तो देखिएगा पांचों पैकेट में दूद का एमाउंट कुछ न कुछ पांच-दस ग्राम का अलग-अलग है कि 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 में जहां दूद पैक किया जाता है ना वहां प्रेशर के साथ होता है माल ले जाकि पहले एमाउंट ऑफ मिल्क बहुत ज्यादा है और यह आपको लिटर नात के नहीं देता है इस सकेंड पर है कि एक सकेंड खुलेगा तो एक लिटर दूद निकल गया वह पैकेट में पैक कुछ निकलेगा क्योंकि जब इंस्टुमेंट से वर्क हो रहा है तो कुछ ना कुछ तो रहेगा उसी तरह से बल्व में भी है अब दूसरी बात समझे उसके बाद आप कुछ भी कर लिए यानि कि दो सोर्स को एक साथ एक साथ नहीं कर सकते हैं आप कुछ भी प्रैक्टिस कर लिए कितना भी प्रैक्टिस सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आदमि घर में प्रैक्टिस करें कुछ भी सुरुआत करना हो कुछ भी कर सकते हैं कुछ नै कुछ टाइम उन्टैर्वल अगर आपको तो नैनो सकंड का भी है तो यहां फेज बदल जाएगा लाइट में क्योंकि समझे रहे हैं स्पीड ओफ लाइट इसका कितना फास्ट होता है इसलिए आप सेन सोर्स कभी डेवलप नहीं कर सकते हैं जैसे एक बाट और बताते हैं उसमें चुन दीजेगा एक बाटा सा चब ले लिजिए पानी उसमें जमा कर द tofu क्या करना है पानी जमा कर देना है उसको सांथ हो जिए जल को सांथ हो जाने दिजिए उसके बाद एक पेन ऐसे ले करके पाने में उपर नीचे किजिए क्या की आपका होगार की आप दो अलग अलग आद्र पेन को एक ही साथ ऊपर नीचे कोसित किजिए ले जाने लाने लेकिन यह संभभ भी नहीं है कि आप एक साथ उसको उपर निछ ले जाएगा लेकिन यह बात समझे लिजए ऐसा हमेसा नहीं होगा आप सोच लिए आप एक या फिर दो आदमी छोड़ दिया एक ही आदमी दोनों हाथ से लिए उपर इसे तो भी देखिए कुछ ना कुछ अंतर आ जाएगा तो यह जो नेचुरली जो सोर्स डेवलक होता है ना वह जेनरली इनकोहरेंट होता है कि तो कई और इंटर स्वेंट में कहरेंड सोर्स की जरूद पढ़ती है इंटर पर क्या पढ़ता है तो कोहरेंट सोर्स हम लोग बनाएंगे भचांदी स्टार्टिंग में तो सेम रहेगा ना इन इतना तुरूंस कि जीरो सकेंड मिलिसकें और हम लोग दिखते हैं से कि तुरंत आपका बेव जो है ना एक दूसरे सोभर लाइब कर जाएगा फट से सोचे एक सकेंड में लाइट का बेव जो पिट्थवी को आठ वर चक्कर मार लेता है सोच लिए इतना चलता है आप उसको अगर लाइब करना चाहते हैं तो आपके लिए असंभव का बात हो जागा यहां पर कि आप इन कोहरेंट मतलब कोहरेंट प्रोड्यूस करना कि मतलब किसी को हराते हैं किसी को पतक ना हो किसी को बेंटे करना हो बात सुनाना हो तो उहीं पर हम लोग उन्हें भी दिमाग लाया जिवाल गया कैसे किया तो हम आपको सिंपल बताते हैं आप किजिए कुछ सब्सक्राइब कर दोनों पर निचे कर रहे हैं तो अब हर हाल में दोनों पर निचे जाएगा कि नहीं आप यह किसा जाएगा कि क्या रहा क्या हम जो बोलने दिमाग लगाए है नहीं कोहरें शुर्स पैदा करने का अलग-अलग पेन था तब ना आप ऐसे कर रहे तो आगे पीशे हो रहा था कुछ न कुछ अब क्या कि जिसको एक डंटा में बांद जिए ऐसे अना डंटा को बीच में पकड़ करके इसको उपनी चेकिए तो आप और एंट्स पैदा कर देंगे तो कैसा लाइट में दिमाग कहां से अब आप ध्यांज सुनिये मेरी बात को फिर से दुपारा अगर इन लेकिन बेफरंट क्या होता था वो याद होगा आपको कि अधिए फरंट होता है यह जाद हो कि कि हम काते हैं इसका है इस बात को समझे अची तरह से कि हरे चेज कॉंस्टन होता है यानि कि मतलब ही अब आपका मतलब था कि कॉंस्टन फेज में जो ऑसिलेट करेगा पार्टेकिल से में जो उसलेट करें तरह उसी को वे फिरन करते हैं आज की तो कालेक्शन और पार्टेकिल वीच उसिलेट इन सेम फेज इज नोन आज बेफरंट का याद कीजिए पीछे क्या कॉंस्टेंट फेज वह पार्टेकिल का समुझ जो सेम फेज में उसिलेट करें और तब कि यूजन ने एक बात और कहा था इसका हरे दो पॉइंट याद आया कि नहीं आपको कि एक पॉइंट याद आया कि कॉंस्टेंट फेज होता है पूरे फ्रंट का और उसका हर एक पॉइंट याद करता है कि इसलिए क्या पूछ रहे थे आप बुर्ली आपनों कि देखिए हमने कहा दो पॉइंट याद करना है क्या क्या एक पॉइंट यह कि कि सब्सक्राइब होता है और आप बताइए कि यहां पर जो दो सोर्स है जो अलग अलग सोर्स बनेंगा वह क्या होगा आपका तो आपका पॉइंट नेचर से नहीं हम लोग बना सकते हैं यह बात समझने आ गया होगा है कि देखिए क्या चीज़ कोहरेंट सोर्स क्या होता है उसको कि यह सर अभी जो बताया है यह वे फ्रंट वाला चलिए तो हम बता लेते हैं फिर से सुन लिजिए एक बार बात देखें अब आप देखें दो टेपनीशन पहले जो पढ़ें उसको याद दिए आपका किसी भी सोर्स के चारों तरफ जो बेफ्रंट होता हो क्या होता है कि यह समझते हैं कि वह पार्ट मतलब करें क्या करें उसको क्या करते हैं उसको कोहरेंड करते हैं इस बात को समझ यह ची तरह से कि बेफ्रंट का हरे पांट एक नया सोर्स के जैसा भी है पटाएं एक बेफ्रंट पर लाग पो सोर्स होते हैं तो यह सोर्स और सोर्स सेम थेज में कि अलग-अलग पेज में अब आप बताएं तो सेम पेज में आ गया तो इसको हम लोग कोहरेंड सोर्स कहेंगे की इन कोहरेंड सोर्स कहेंगे यह बात आप समझ लिजी अब फिर से हैं है कोहरें यहरें होग तो चली सका टिकशन यिकलेटे हैं क्ना क्वेशान बहुत इंपल है उसको लिख लकेjsk पहले होई आ दू कर थे देखे सिंपल अगर बात अगर समझते हैं तो कोहरेंट सोच क्या होता है उसका अराम से देखे सोच अपलाइट सोच अपलाइट सोच अपलाइट विच इमिट बेर इमिट बेर विच एब सब्हेब का इद फेजसे कोहरेंट सोच अपलाइट कोहरेंट... इस प्लाइट का सब्सक्या होगा हरेंट सब्सक्रक्राइंट अपलाइट में धिडिपेटविठेंस क्या होगा। पर दिफ्रेंस जो होगा वह क्या होगा आपका प्रेंस वह क्या होगा आपका जीरो गाइस बात को याद कर देना और इन कोहरेंट में सकते प्रेशन क्या लिखेगा आपके बताएए इन कोहरेंट सोर्स आप लाइट हम लाइट अभी पड़ेंश लिए नहीं तो साउंड में भी होगा इमेट बेव रीच हैज दिफ्रेंट फेज डिफ्रेंट पेज अगा आपी परता है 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 इन कोहरेंट सोर्स आप लाइट इन और को प्रोलम है तो बोली हमको आइस में जो फेज़ दिफ्रेंस लिजेगा क्या लिजेगा प्रोलम है तो बताईए अब ध्यान से समझे लिजे बात को अच्छी तरह से कि नहीं को कोई कस्ट है तो जरूर बोलिए पुरांत हम आपका स्वलूशन करने के लिए तैयार है कि अब बोली जल्दी से इसमें क्या पुप्रस्ट आ रहा है को हरें सोर्च में पहले ही आप याद कर लीजे शेंट करेंगा दो सोर्च से किसी भी पॉइंट पर जब पहुंचेगा तो सेम फेज में होगा और अगर आपका दिफरेंट फेज में पहुंचा तो आपका होगा हम तो पहले ही बता दिए कि अब आप समझ लिजिए कि अगर यह सोर्च एक साथ कभी नहीं कर सकता है यह दोनों सोर्च हमेशा का इनकोरेंट होगा लेकिन कोई इसी सोर्च का अब यह जो बेफ्रंट है ना इस सी सोर्च यह अलग अलग सोड़ देखें अब हम लोग को experiment पढ़ना एंग्स डवल स्लिट एक्स्प्रिमेंट यह लास्ट टॉपिक है इंटर्फेंस का आने सूपर पोजिशन अब यहां पर जो है यह लास्ट टॉपिक है तो हम लोग देखते हैं आगे और लिखते हैं यंग्स डवल स्लिट एक्स्प्रिमेंट पूर होगा वीजियो को रिप्लेक करके पीछे से आप समझ सकते हैं कि कोहरेंट क्या होता है तो बात को समहने की कोशिश करते हैं यहां पर ध्यांसे यंग से डवल स्लिट एक्षमेंट है यंग से डवल एक्सपेरिमेंट देखें बात बुलते हैं इतना लंबा टर्म नहीं लिखता है लिखता है काटल में वाइडी यसी कोशन में सोचले कोशन में तेरा इन वाइडी यसी और इस तासे कोशन देगा यानि कि इसका सौट फरम ज्यादा पर चलित है लेकिन यह है यह जिसको करते हैं सिंपली यह डवल स्लिट एक्स्पेरिमेंट अब डवल स्लिट क्यों बनाए गया था उसका रिजन समझे डवल स्लिट की बात क्या क्या उट्किया गया था उसमझ थो है यह अब करें यहां पर देखेंऽ यह आपका ऐसा सिस्टम है धने आसya कचिश्टम समंझे दे हैं लहाँरे नहीं यह बरका दिवाल है और भ्यानक भ्यानक दिवाल है यंग डबल स्लीप किया कैसे जाता हो समझे बात को ध्यान से पहले प्रिभीव को समझे लिए क्योंकि नहीं तो बुक में फिगर और बाद में बिना समझे हुए कॉपी और नोट देख लिजेगा न तो बहुत कंफिजन हो जागा यह जो किया जाता है बंद डबा में किया जाता है एक्सप्रिमेंट बंद डबा समझते हैं एकदम रूम में अंधेरा ही अंधेरा कर और से जो लाइट आएगा सब रूम में लाइट का कंदिशन लेgender नेखिए कहीं पर आपका बुदर रहेगा कहीं पर आपका डार ज रहेगा वह ही एक्सप्रिमेंट यहां करने वाल है और यहां जो है चारों तरफ से रूम बंद है और यह जो है दिवाल है और यह भी इस दिवाल में दो छेद करेंगे दो छेद करेंगे बात समझ लिए लेकिन पहले हम यहां पर एक लाइन खीच रहे हैं अब यह जो लाइन खीच है ना जितना उपर इसमें होल करेंगे करके उतना ही नीचे भी नाप जो करके होल करना है मतलब दोनों जगा होल जो है सेम डिस्टेंस पर हो यह होल है इसको काते हैं क्या करते हैं आप बात समझेगा चित्र से यहीं स्वर्च का काम करेगा और यहीं कोहरेंट सोर्च का काम करेगा क्या कैसे वह का क्या सब्सक्राइब हम बताते हैं यहां जोर से देखें का हम सूर्स किसे बना देते हैं कैसे यहां यह वह सूर्स लेंगे है लाइट का चीजे अर यह फोकस हो जाएगा इसका सूर्स ऑपर लिखते हैं और फोकस निए इसके इसको बैठा दिये कहां बैठा दिये फोकस पर और यह स्वोर्स है अब इस फोकस से जब तकराईगा ऐसे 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 कैसे निकलेगा जब इस पर दिवाग में तक्राइगा यानि कि हमारा तहने मतलब और मिनिंग है उसको समय लिए यह सब्सक्राइब लिए रेज्क के तो ले अब मेंयेख सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब 로 कोहरेंट का मतलब जब कोहरेंट अभी होगा तो बाद समझेजे क्या यही देफ्रेंट नागे चक्राएगा बाकि लाइक को रोप लेगा जहां वह था उस लाइट अंदर गुझ जाएगा कहां इर्दम दार्क रूम है ये लिख दूं क्या ये डार्क रूम है जो लिख दर कि डार्क कुल में एक्षूर्म होता है जारों कर से और मात्र दो होल है इसको कहते हैं और यह सोच का काम किया और दिवाल बार-बार बोल रहें दिवाल गां करेगा इस बात को समय लिए बासमेर है उच्छी तरह से यह तक रहे हैं यहांसे ढूरी है उसको capital D से मानता है क्या कि से मानता है capital D से और इस दोनों सोर्स के बीच की जो दूरी है ना उसको a small d से मानता है बात समय लिजिए a small d से मानता है यानि कि यहां पर जो है अगर लिखेगा डी का distance between 2 to a select को सोर्स काते है राप कोहरें सोर्स काते हैं क्या हो चुके है समयधार हो चुके हैं तो डिस्टेंस बिट्विन तू सिलिट और सोर्स की बात करेंगे ठिक है तो दिस्टेंस बिट्विन टू सिली और सोर्स की बात करेंगे और डिस्टेंस बिट्विन बिस्टेंस बित्विन अस्क्रिन होगा पूछते हैं यह जो सोर्स आं इहें से नीकल दाए तो अब लेंडा था था तो अब लेंडा होगा कि लेंडा से चोटा होगा बोली जल्वी से बताएए जल्वी साफ लोग दिमाग लगाएए हमने कहा यह स्वेंडा लेमडा होगा इसका भी सोर्स का लेमडा होगा लेमडा से ही है तो आप्लिचू भी सेम हो गया फ्रिविकेंसी भी सेम हो गया तो सारा दोनों और लेमडा जो यहां लिखेंगे वह यह बेव लेंद है एक्सप्रिमेंट में यूज हो रहा है वह आप बता है हम बोल रहे हैं तो हमारा आबाज यो है हाना आपके पास पहुँच रहा है और हम यहां बोल रहे हैं मतलड ताउन बेंड हैं यहां हवा में तो जो मीडियम यहां है वही मीडियम आपके पास भी है मेडियम अगर बदल जाएगा सब बदल जाएगा यहां मीडियम हवा यहां है तो इसलिए यहां है आपता सेम होगा और कोई डाउट है तो गुलिए क्योंकि आगे बढ़ेंगे यानि कि इतना तीन पॉइंट आप समझ गए कि दी क्या है दी क्या है और लेमडा क्या देखिए यहां पर जुमेट्री से इसका सोलूशन होता है यहां लगता है तो सबसे पहले तो यहां पर क पड़ेगा और यह मानना पड़ेगा देखिए अब हम लोग क्या करेंगा आफ यह नां के साइन अलग रिजल्ट ऑगा उस रिजल्ट को याद करना है कि तो रिजल्ट को याद करना है तो ही हम समझ रहे हैं कि यंग्स ने क्या किया था देखिए दिहान से समझेगा हम लोग यहां पर एक पॉइंट पी लेते हैं उस पॉइंट पी पर क्या करते हैं उस बात को समझे कि इस कोशिच किजिए करें कि यहां से पहुंच करके आपर सुपर इंपोज किया है तो हम यह लिकलना चाहते हैं कि इस पाइंट पर यहां पर यहां से पॉइंट हो रहा है इस बात को समझना है यहां पर यहां से पॉइंट हो लिया दो बेव है दोनों से कि देखिए हम यहां स्टेट लाइन से काम चला रहे हैं बुग में क्या करता है ना इसे दिखाएंगे लेकिन करता है इसलिए वो दिखा रहे हैं यह आपको पेचिदा होता है तो सिधा सिधा समझे कि यहां पर गया है तो इस पोजीशन पर रहे हैं इस पोजीशन पर दार्क बना की ब्राइट बना प्वा स्टैंटिव हुआ कि यह निकालना था मानना पड़ेगा कि वा जो है पॉजीशन पर ना पर ना पर कि क्या है कर दो लिखना पड़ेगा यहां से बाई जो है पोजीशन कि आप पॉएंट पी ओफ प्युआप फी where we study position of point P position of point P from central point C where we study we study interference phenomena the difference phenomena is interference phenomena study constructive when first is the construction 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 अनिस्टन रचन अनि बनावर्ट देखे दिस दर एक्प्रिमेंट में जो जो यंग स्ने किया था उसको सिर्फ हम समझा रहे हैं हमारा यह नहीं है बस यही आप समझ लिजिए तो कंस्ट्रक्शन में क्या किया गया सबसे पहले यहां से एक पर पेंडिकुला डाला गया इस प अलग-अलग पांट का नाम रख दिये हैं ड्रॉइस बन के पर पेंडिकुलर ऑन एस टूपी यानि सबसे पहले हमको यह ड्रॉइस बन के पर पेंडिकुलर है एस टूपी पर लाइन पर एंड फेयर भी इच भेरी भेरी गेटर दैन अस्मॉल डी यहां पर एक्स्प्रिमेंट में यह कंडिशन लगा गया यह जो होगा ना इसके रिस्पेक्ट में बहुत बढ़ा हो गया हजार गुना दस हजार गुना लाग गुना गजब बात आप लोग कर रहे हैं यह तो तो दिखाए नहीं इंडी है एक वित्ता और यह भी देखा दिखा दिए हम एक वली कुल पर इसलिए दिखाए कि आपको पिक्टर किलियर से बने डागराम किलियर बने इसलिए दिखाए है नहीं तो आप खुद सोचिए कि अगर आप इसके केस में बनाएएगा आएसा डा तो आप डिखा पाईएगा लेकिन रियल में यह बहुत बढ़ा होता है और कोश्चन जब दिया रहेगा ना आपको बुक में या एक जाम में आएगा ना तो इस डी का डिस्टंस देगा मिलीमीटर में कितना का डिफेरिंस है एक हजार मिलीमीटर बस इतनी सोचली कम से एक हजार का एंतर को रहेगा उसे तो जड़ा गौर से समझेगा यहां पर तो होगा देखे अब गौर से समझेगा अब यहां पर कुछ अंगल को इधर दर फिर करें दुबारा नहीं समझाएंगा इसलिए एंगल समझेगा जहां से क्या है एक लाइन जो है ना यहां से हम डॉट लाइन खिचें डॉट लाइन देख लिए बीच ओ बीच इसको ठिच्टे हुए चले गया है यहां पर देख लिय द्हां से आप गोर समझेगा अच्छी तरह से यें येंगल जो है आपका ये एंगल यह दॉर्ट लाइन गया और यह एंगल गया वह एंगल को मैंने स्थिता मान लिया तो यह भी एंगल ठीटा होगा क्या इस बाद से अब सहमत है और नहीं है एक दम जब दोनों पॉइंट रहेगा ना समझेगा तो यहां तीनों पॉइंट एक ही जगह से गुज़र रहा है क्योंकि एक हजार गुना कंतर है इसलिए एंगल यह सेम ही होगा हरा दूसरी बात अब अगर एंगल यह ठीटा है जाब में कर रहें इधर रेड लाइन है उससे पर लान कलम नहीं चला रह रहे हैं और यदि यह है citizens तोब्स एतना हिसा अंगल Bak poem कौन रिए एंगल यह आङई कि यह एंकल भी आपका बनके निकलेगा ज़ा को देख लिए द्याहन से समेस्थी मेरी बातको क्या क्या कहना चाह रहे हैं वह बहुच हो चीन ही ळेगा तो यही कहने का बात हम कह रहे थे कि यह भी एंगल ठीटा होगा ठीटा का जमेल आपको खतम हुआ आप लोगों की नहीं खतम हुआ यह बताईए क्योंकि एक्प्रिमेंट में आपको यह सब चीज़े याद करना पड़े बाद में सब यह बोर्ड के लिए और इसका जो कोशन बनेगा उसका से ज्यादा को फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि तो फर्मूला पर कोशन बनता अब एक बात और समझे यहां पर जब यह बहुत छो और यह बहुत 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 चोटा है यह अंल कि इतना हो अ में बहुत चोटा होगा की एक फ़िक्री कहन भ़ोग05 तो जड़ा गौर की लिए क्या होगा यहां पर जब गौर की लिए क्या होगा जब यह परपेंडिकुलर डालेंगे तो इस कंडिशन के बाद हम लोग यह लिखेंगे कि एक पी जो होगा ओ यह सबन पी के बरावर होगा क्योंकि यह एंगल बहुत चोटा है और परपेंडिकुलर डाल दिये तहीं नाइंटी डिग्री और यह एक डिग्री से बहुत चोटा जिरो प्रावर होगा इसको लगभग कर दिजे लगभग बरावर होगा यह बात यह बात इतना आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि इसमें बहुत चीजें याद करना पड़ता था इसके बाद हम कुछ नहीं करना है सिर्फ हम को मैठ के हिसाब से डारेक्ट चलेगा अब उसमें याद उद्ध करने वाला कहानी नहीं है इसके बाद तो देखिए यहां पर इन ट्राइंगल अगर एस बन एस टूप के चलिए इन ट्राइंगल जब इस ट्राइंगल हो और साइन और ठीटार सब बरावर होगा है यहां सब कुछ छोटा होगया थिम्यार बरावर हो गए तो समझीखे ते लिएगन से हम क्या करना? हो जाएगा आपका याने स्टू के बाए आपका डी हो जाएगा इसलिए एस डू के बराबर जो होगा घार लिख सकते हैं या डी साइन थीता लिख सकते हैं यह बहुत ही मार्केवल पॉइंट इसको याद करना पर यानि स्टू के इकॉल टीटन ठीटा होगा यह तीनों हो सकता है आप यूज होगा हम लोग यूज कर लेंगे सिदा सिदा बास समझ लेजिए यहां तक बास समझना आए कि नहीं कि इसके बाद हम अब मिटाने वाले है इधर का पाद तो देखिए इधर से बात अब मिकार है फिगर आप लोग बनाएएगा पहले उधर से बना लिजिएगा यहां तक हम छोड़ेते हैं अस्तिन लिखावा सब मिकार जाए अब इसके बाद जो है ना हर्मूला डेरिवेशन के ओर हम लोग चल रहे हैं भीरे से तो यहां से एक्प्रेमेंट भी सिधा सिधाला सब्सक्राइब है और उसके सिवा कुछ जब्वत नहीं पड़ेगा देखिए अब गौर से समझने की कोशिस कीजिए गा एक पाइंट क्यों चोले हैं उसका रिजन उसका यूज करेंगे भी देखिए पाथ डिफरेंस अजम सर्थ डिफरेंस अपाथ और इफरेंस अजम सर्थ दिफरेंस आफ और डिफ बाव ड़ की टरुटसटि झाब फैंट फैंट यून सस्थ सिघ्जः कोई से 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 तो पांथ डिफिरेंस क्या होगा आपको दिख राथटीगर में इसकी लबाए ज्यादा परहा है इसकी लंबाए तरमाए सब्सक्राइब यानि सब्सक्राइब सकते हैं सब्सक्राइब और आपको पता था कि जो है वह सब्सक्राइब सब्सक्राइब वह सब्सक्राइब तो नाओ लिख सकते हैं इसको इधर सब्सक्राइब जेते हैं नाओ पाथ डिफ्रेंस जो होगा पाथ डिफ्रेंस एक्स बरावर क्या होगा एक्स बरावर आगे है एस्टू के और एस्टू के क्या भैलू यहां निकाला हुआ है आप पाथ डिफ्रेंट को रेड कर रहे हैं इसको याद करना पड़ेगा यहां से वहां तक जो गया यहां से वहां तक जो गया पाथ डिफ्रेंट जो है और डी साइन ठीका है बस समझ लिए बात को इन ट्रेंगल चलीं अब किस में देखें इस ट्रेंगल में यहां पर ओ मानना हुआ है पॉइंट को ओ अर पी में इन ट्रेंगल OCP में चलिए तो OCP में जब चलिएगा देखे OCP स्ट्रेंगल में चलिएगा तो यहां ठीटा है तो 10 ठीटा बराबर जो यहां पर होगा परपेंडिकुलर आनि PC यानि यह बाई दी आ गया तो इसलिए पाथ डिप्रेंस फिर से जब लिखेगा तो पर अलग से याद रखना अब एक परमुला अलग से आ रहा है पाथ डिप्रेंस एक बराबर दी टैंट इन ठीटा टैंट इस बराइड आगा तो एक बराबर क्या दिए बी अब आपकाइक याद कर लेना है इनी कंडिशन देख लिए हम क्या कहना चाहरे हैं जो क्योंकि इसके बाद हम मिटाएंगे अच्छी तरह से फिर से दुबारा तो देखें बात को समझें अब हम आगे क्या लिखने वाले हैं अब यहां पर पहला पॉइंट चले रहा है पाथ रिफ्रेंज देखें और कंस्ट्रॉक्टिव इंटर्फेंज और ब्राइट प्रिंज याद देगा ना और ब्राइट प्रिंज है राइट फ्रिंज या मैक्सिमा के बदले लिखें और कंस्ट्रॉक्टिव इंटर्फेंज लिख सकते हैं चारों इसलिए बदल के लिखें बोले कुछ हो रहा है क्योंकि फिर से जब दुबारा आप वीडियो देखेंगा तो बा आपको पता है क्या होना चाहिए था कि एक्स बराबर होना चाहिए था एन लेम्डा याद कर लिए पाथ डिफ्रेंस क्या होना चाहिए था आपको एन लेम्डा होना चाहिए था देखिए जहां से और पाथ रिफ्रेंस का योई फर्मूला गया तो आप लिख सकते हैं दी व्यक्तित में क्यं तुक्ति यो आव ब्ढ़ाबर क्या बात मोट ऑगल मैक्सिटी था मफ सॉच बता दिया कि क्या तो अब फिर से पुरान निकाल रहे हैं हमको सिर्फ पाथ रिफ्रेंस याद करके रखना है बस यह बला पॉइंट और पॉजिशन और निकाल रहे हैं तो यहां के बाद अब हमको बात क्या करना है वो समझ लिए ध्यान से जार मैं आज पॉजिशन आप मैटम मांपको निकल गया था उसके बाद का बात है अब यहां से पोजिशन और मैक्स माण से लेखें है पोजिशन आप मैक्स मां देखें हैं से हम लोग क्या हैं देख रहें हैं पोजशिई शरwo कर मांई आगया है पोजीशन ऑफ मैक्समा पोजीशन ऑफ मैक्समा का जो फर्मुला आगया आनि जहां ब्राइट फिंच बजने वाला है वो बाई का जो फर्मुला आगया था जागया था यह लेमडा डिवाई-स-मॉल्ड यह लिख सकते हैं वाई ब्रावर चाहोगा और एन का जिरो पूटीये जिरो पर मिलेगा मैक्समा लेमडा डी वाई-दीपर मिलेगा तो लेमडा डी वाई-दीपर मिलेगा यानि कि सेंट्रल पॉइंन पॉजीशन भाइट था तो सी से जब आइव ने तो बाई पोजीशन जीरो जहां है वहां मैक्सिमा बनेगा इस पोजीशन पर मैक्सिमा बनेगा इस तरह से इस साइड भी मैक्सिमा बनेगा या इधर भी आपको बैद इपर इधर भी तू जाहते सब्सक्राइब में निकालते हैं चाहते हैं निशच्टेव् इंटर्फरेंस टो जा और मिनमा के लिए क्या होगा इधर हीडिंग होगा इदर से हम बना दे रहे हैं आका सरेक्टर मिनमा के लिए अब क्या हो जागा इतला समझ लेजे तो आपको पता है कि पाथ डिफ्रेंच जो होता है ना एक परावर होता है तू एन पलस वन और लेमडा वाइट वहता है तो आप लिखेगा डैटिज करके आप अधर से क्या आगया था था पार्ट रिप्रिशन्स क्या था था इसके पहले आ गया था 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 तर दी और बाई बाई कैप्टल दी था ऐसा था डेली ध्यान से पाथ डिफ्रेंस का एक फर्मूला आया था याद कर लिए भी अना आपका पाथ डिफ्रेंस था बाई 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 डी और इन्टू डी और एक्वल टू जब लिखेगा तद टू एन पलस वन लेमडा बाई तू लिखेगा अब जार ध्यान से देखिए सब को धल लेके चल जाएए तब पोजीशन आप मेनिमा जो है मेनिमा वो बाई परावर क्या मिला अब बाई बाई सब्सक्राइल सब्सक्राइड पलस लेमडा बाई तू डी मिला टीर कि थाच-बाई नहीं स्टेदेटर चेख नश्छ खेंट लेमडा टी बाई जो तो दर रहाल में आपको दो जीरो पर है और लएम्ड़ा पर है आप द्राइट में बीच और बीच होगा तो आप ऐसा भी कर सकते हैं दो डार्क के बीच में एकड़म ब्राइट होगा बात उगट पुरटके बोलिए आई समय तो हम लोग आई रहें बदल बदल के बोलने में नहीं दो ब्राइट के बीच में डार्क होगा तब तो आप आपको ध्यान से समझना पड़ेगा क्या है दो लगातार ब्राइट के बीच की दूरी दो लगाता-डार्क के बीच की दूरी हर हाल में सेम ही है ह्ँर हाल में क्या है एकडम सेम ही है लिख सकते हैं distance between टू डार्क या ब्राइट फ्रेंज इज क्या है डेली ध्यान से लेमडा डीवाई दी है लेमडा डीवाई क्या है आपका डी है अब एक टर्म होता फ्रेंज बीट फ्रेंज बीट है का बीटा करते हैं क्तिन्षे बीटा से क्या है इसा बीटा से रिया है क्या है नाहिकीट बिट्वीड सुप्राइट या डार्क फूशय बिट। और डार्क प्रिंज कोहीं बीटा करते हैं प्रिंज का मतलब चड़ाई यानि बीटा का जो फर्मुला आ जाएगा लेमडा डी बाई दी आ जाएगा इतना बात समझ लिए अभी एस्प्रिमेंट समात नहीं हुआ है अगले क्लास में चलेगा फर्मुला याद करके रखिएगा वीडियो देखके यहां तक उतार करें शलीएगा फर्मुला के साथ कि पिर आपका पाट डिरेंज का क्या क्या है दो परस्य एक पाट रिप्रेंज भाई जो आया था आपका दी टैं थीटा दी साइन थीटा इस आया था अब ऑले हैं स्थाग गए मिटिंग करें अब अगले उन को हम पूरा करेंगे क्योंकि क्योंकि इतना पर रखेगा एक दो बार वीडियो देखके रखेगा तो अगले कलाशना आपको प्रस नहीं होगा नहीं देख रखेगा तो नहीं देख रहे हैं अब आपको कस्ट चाहिए या नहीं चाहिए यह बात आप खुद समझ लिजिए तो जरूर एक दूबार देख लिजिए अच्छे से अच्छे समझ लिजिएगा जो नहीं समझना आएगा फिर हमसे पूछ लिजिएगा जरूर्ण बता देंगे लेकिन समझ के रखेगा हर हाल में एक-दो बार करके जो बहुते हैं बात उसको दिशान से समझझ यहाँ बात को आपका काम हो जाएगा हर ह तो आज का मिटिंग अब यहीं परेंड करते हैं अब आगे लिए वीडियो